दोस्तों हम कोई भी financial advisor या financial expert नहीं है इस वीडियो को देखने से पहले आपको बता दे कि इस वीडियो में दे गई सारी जानकर इंटरनेट के दुरू ली गई है और यह सारी सारी हमारी person research study है इस वीडियो में sponsor content भी हो सकता है तो जो भी आप investment करें उससे पहले आपको यही सर commitment purpose clip बनाया गया है है हलो दोस्तों मैं हूँ प्राइन साथ सभी का स्वागा कर दोवैल के बिगूफ फ्रेश वीडियो के अंदर तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं तीन golden rules जो कि आप इस्तमाल कर सकते हूं for a money management हाला कि money management का जो advance वीडियो है उसके detail के अंदर तो आप उस वीडियो को ले सकते हैं जिससे कि आप समझ सकते कि 100x leverage पे भी आपकी इस तरह बड़े आराम से trading को आपकर कर सकते हैं वह भी आप रिक्स-free होके और proper money management को यूज करके बागी दोस्तों अगर आप कुछ भी जानना चाहते हैं तो आप मुझे mail कर सकते इन दोलों के लाबा मेरा कोई order address यहां पर नहीं है तो आते हैं दोस्तों अपने main topic के उपर की आखे का कौन सी team money management के golden यहां पर rules है सबसे पहला rule आपके उस fund कितना है इस चीज से यहां पर फर्क नहीं पड़ता है mean यहां पर जो चीज है वो यह है कि आपको particular coin के लिए जो भी आप coin में जा रहे हैं या stock में जाने आपको अपने fund का सिर्फ 10% allocate करना है 10% अगर आप allocate करते हैं एक कौन में तो इससे क्या होग कि आप multiple coins boundary ले सकते हैं different different coins आपको coins आपर देखने को मिल जाएंगे चाहिए फिर मेट्याप हो small caps हो high cap हो आपको अपना जो portfolio है उसको तीन पार्ट में इस तरह डिवाइट करना है कि आप 10 10% को इन coins में include आपके कर सकें और हाले कि market condition पर भी आप आप देख सकते हैं इससे buy करना है या फिर आपको जब भी sale करना किसी coin को तो हमेशा उसको parts में करना है जैसे कि let's suppose bitcoin है bitcoin अगर 9000 के range में चल रहा है तो आप 9000 पर 8900 पर 8800 पर इस तरीके से आप 3-4 order को fit कर सकते हूं और यह जो orders होंगे आपके buy के orders होंगे जैसी price थोड़ा थोड़ा नीचे आता है आ maximum उपर तक यहाँ पर जा पाएं और जादा स्यादा profit यहाँ पर gain कर पाएं तीसा और दोस्तों जो आखरी point है वो बहुत ही जादा simple है आपको यहाँ पर अपना जो risk है आप किसी भी coin के अंदर रकर जाते हैं तो कोशिश करें कि 2 या 5 परसन स्यादा उस coin के उपर risk ना ले आने कि stop loss के मैं आप पर बात कर रहा हूं उसके उपर ना ले और stop loss यहाँ पर mandate तरीके से लगाएं तो बस दूस्तों यही तीन rules है golden rules आप इनको कह सकते हो अगर आप इनको अपनी trading में अपनाते हो तो आने वाले time में आपकी trading और अच्छी हो सकती है बहुत चाथा discipline based से यह notification bell को दबाके all के अपर click करें ताकि आपको मेरी आने वाली सभी वीडियो के notification प्रॉपर टाइम पर मिल सकें तो मैं मिलता आप से अगली वीडियो को इंटरेसिंग वीडियो के साथ तब तक लिए have a great day and bye bye